हाय फ्रेंड्स, फिर से एक बार स्वागत है आपको ये आपका चैनल पे। फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो में हम बस बार Box या BUS BAR PANEL क्या होता है, उसमें क्या-क्या पार्ट्स होता है और ये कहाँ यूज करते हैं इसके बारे में है। दोस्तों, इसीलिए ये वीडियो को आप फर्स्ट से लास्ट तक ज़रूर देखिए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। दोस्तों, BUS BAR PANEL या बस बार Box एक मेटालिक एनक्लोजर होता है जिसके अंदर मेटालिक्स बार रहता है, जिसके थ्रू में हम लोग पावर डिस्ट्रीब्यूशन कर सकते हैं। एक से ज़्यादा पावर सप्लाई हम लोग वहां से ले सकते हैं। और दोस्तों, ये जो मेटालिक बार्स होता है वो बेसिकली दो टाइप का मेटल यूज होता है, एक है कॉपर, दूसरा है aluminium. Basically copper metallic bar जो है वो एल्यूमिनियम से काफ़ी अच्छा है क्योंकि इसका जो करंट कैरिंग कैपेसिटी अच्छा है compare to aluminium. Copper is a good conductor of electricity compare to aluminium. Practically एक स्क्वायर एम एम कॉपर में 1.2 एम्पियर करंट फ्लो कर सकता है, जबकि 1 स्क्वायर एम एम एल्यूमिनियम में ओनली 0.7 एम्पियर करंट फ्लो कर सकता है। दोस्तों, ये जो BUS BAR PANEL रहता है उसमें चार मेटालिक बार रहता है, क्योंकि ये थ्री फेज का होता है तो रेड, येलो, ब्लू तीन बार फेज के लिए यूज करते हैं और ब्लैक कलर का जो है वो न्यूट्रल के लिए यूज करते हैं। बार्स में होल रहता है जिसमें हम लोग अलग-अलग केबल लग मार के टर्मिनेशन करके आगे आउटगोइंग ले सकते हैं। और दोस्तों, ये BUS BAR PANEL कहाँ यूज़ करना चाहिए? दोस्तों, सपोज आपके पास एक main incomer three phase supply है और आपको वो सप्लाई से चार पांच आउटगोइंग थ्री फेज सप्लाई चाहिए, तभी केस में आप आइदर BUS BAR PANEL use कर सकते हैं, either V T P and D B use कर सकते हैं या फिर इलेक्ट्रिकल पैनल यूज़ कर सकते हैं। बट दोस्तों, इन तीनों में से अगर BUS BAR PANEL यूज़ करते हैं तो कम खर्चा में हो जाएगा। चलिए दोस्तों, एक BUS BAR PANEL आपको दिखाता हूँ जो इंस्टॉल किया हुआ है, जिसका काम अभी भी चालू है। दोस्तों, ये 100 एम्पियर का BUS BAR PANEL है। इसको मैं ओपन करता हूँ। ओपन करता हूँ तो देखिए दोस्तों, इसमें चार बार है, मेटालिक बार है और सभी मेटालिक बार्स पैनल के साथ कनेक्ट हुआ है, जो एक इंसुलेटिव मटेरियल के थ्रू में पैनल के साथ कनेक्ट हुआ है। और दोस्तों देखिए, हर बार में काफ़ी सारी स्लॉट्स है, इसमें आप इनकमिंग भी ला सकते हैं, इनमें से कोई भी आउटगोइंग भी ले सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये रेड है, येलो है, ब्लू है, ये तीनों फेज के लिए है और नीचे जो है ब्लैक कलर का ये न्यूट्रल के लिए है। दोस्त-, दोस्तों इसमें से देखिए, ये केबल जो आया है ये इसका इनकमिंग केबल है, इसको पावर सप्लाई मेन यहाँ से आया है और लग और ग्लैंड लगाकर इसको कनेक्शन किया हुआ है। और दोस्तों एक ही आउटगोइंग गया है जो एक डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड को गया है लाइटिंग और पावर के लिए। और इसमें से और भी काफ़ी आउटगोइंग ले सकता है क्योंकि ये 100 एम्पियर का है। तो फ्रेंड्स आई होप आपको समझ में आया रहेगा कि BUS BAR PANEL क्या होता है और ये कहाँ यूज करना चाहिए।
तो दोस्तों।
आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा रहेगा। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट भी कीजिए।